एक दुकांदार जो हमें प्रोड़क्ट बेच रहा है यह तो डिपिक्टू दे रहा है नहीं तो ज़्यादा कीमत ले रहा है तो क्या हमारे पास रैट्स है कि हम उस दुकांदार के खिलाब आवाज उठाए बिल्कुल है ओ है कंजुमर रैट्स कोई भी ग्रहक किसी वस्तु की क्वालिटी, क्वान्तिटी, पाउर, प्यूरिटी और प्राय्स के बारे में जानकार जे सकता है भारत में कंजुमर प्रोटेक्शन – 1986 में कंजुमर्स के हितों की रक्षा करनी के लिए बनाया गया था इस acts में consumers के लिए six rights दिये गए है 2019 से Consumer Protection Act काफी सक्त किया गया है इस act में बहुत सारी नई चीज़े एड की गई है consumers को नए पाच rights दे गए है नमबर वन, right to file complaint from anywhere मतलब कही से भी शिकायत दर्ज करने का अधिकार According to these rights, एक consumer चाया तो कही से भी एक consumer court में complaint फाइल कर सकता है चले इस act को समझने के लिए एक example लेते है आप दिल्ली से कुछ सामान खरिते हैं बढ़ आप रहने वाले मुंबे के हो और जो owner है, वो दिल्ली से है तो आपको दिल्ली जाने की ज़रुरत नहीं है आप मुंबे से भी उसके खिलाप complaint कर सकते हैं आप घर, office या weekend trip कहें से भी आप अपने शिकायद दर्श कर सकते हैं इस right के अंडर एक consumer को community का एक part माना गया है अगर consumer को लगता है कि उसका कोई भी rights valid हुआ है यानि किसी भी rights का उल्लंगन हुआ है या फिर as a consumer आपको लगता है कि कोई चीज illegal है तो आप complaint फाइल कर सकते हैं इस act के अंडर misleading of advertisement भी आता है अगर आपने कोई advertisement देख के कोई सामान खरितते हो बट खरितने के बाद हो according to expectation नहीं मिलता तो आप इसके basis पे भी complaint कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि प्रोड़क्ट खरितने के बाद आपके साथ कोई धोका हुआ है और आप जो service या product ले रहे हैं वो आपके ठीक से नहीं मिला तो इसके खिलाप आप complaint कर सकते हैं आप अगर trader से या फिर producer से कुछ खरिद रहे हैं और आपकी personal information भाहर किसी को दे रहा है तो आप इसके लिए complaint फाइल कर सकते हैं बहुत बार ऐसा होता है कि आप complaint तो करते हो लेकिन community आपका complaint reject कर देती है पहले आपके पास ये जानने का हक नहीं था कि आपकी complaint क्यों reject हुई बट अब आपके पास ये rights है आप जान सकते हैं कि किस बेसिस पर आपका complaint reject किया गया है अगर आपके consumer court में कोई complaint की है और उस complaint की hearing चल रही है तो आपके rights है जिससे आप hearing video conference through सुन सकते हो ये है नए 5 consumer rights अपने friends को भी इस rights के बारे में पता होना ज़रूरी है इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारी information अच्छी लगी हो तो like, comment और subscribe ज़रूर कीजिए